दोस्तों 2022 का जो साल था वो था टी ट्वेंटी का साल, जहां पर हमें काफी सारे टी ट्वेंटी के टूर्नामेंट देखने को मिले, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप देखने को मिला। लेकिन ये साल जो है यानी कि साल 2023, ये होने वाला है ओडीआई का साल, जहां पर इस साल सबसे बड़ा टूर्नामेंट ODI world cup भी हमें देखने को मिलेगा। और सबसे अच्छी बात ये कि वर्ल्ड कप हमें इंडिया में जो है वो देखने को मिलने वाला है। वर्ल्ड कप को लेकर बीसीसीआई की तरफ से एक बड़ा स्टेटमेंट रिसेंटली निकल कर आया था, जहां पर बीसीसीआई की तरफ से यह क्लियर हो चुका है कि बीस प्लेयर बीसीसीआई ने शॉर्टलिस्ट कर लिए हैं और इन्हीं बीस प्लेयर में से वर्ल्ड कप का स्क्वाड बनता हुआ हमें नजर आएगा। इन बीस प्लेयर्स को मौके मिलने वाले हैं पूरे इस साल और इन्हीं में से जो अच्छा परफॉर्म करेगा वो हमें वर्ल्ड कप के स्क्वाड में जो है वो आएगा नजर। और इस वीडियो में हम बात करेंगे कौन से हैं वो बीस प्लेयर जो कि बीसीसीआई ने शॉर्टलिस्ट किए हैं और क्या सच में सिर्फ बीस ही खिलाड़ी शॉर्टलिस्ट किए हैं या फिर इसमें है कोई झेल। सारी बातचीत करेंगे, तो आप इस वीडियो को कर दीजिए एक लाइक और आपके हिसाब से कौन सा प्लेयर सबसे मेन प्लेयर होने वाला है इस ODI world cup के लिए, हमें कमेंट कर कर जरूर बताएं। दोस्तों इस समय टीम इंडिया श्रीलंका के खिलाफ ओडीआई सीरीज खेल रही है, जहां पर बीसीसीआई ने सत्रह मेंबर का स्क्वाड अनाउंस किया है। तो बीस में से सत्रह प्लेयर तो हमें इस ओडीआई स्क्वाड में नजर आ रहे हैं। यहां पर इन प्लेयर्स की बात कर लेते हैं तो rohit Sharma दोस्तों टीम के कैप्टन है, Hardik Pandya टीम के वाइस कैप्टन है। बैट्समैन की अगर बात करें rohit Sharma के अलावा जो है तो वो है Virat Kohli, सूर्यकुमार यादव, श्रेयस अय्यर और Shubman Gill. Wicket keeper batsman में दो विकेट कीपर बैट्समैन है टीम में जो कि है केएल राहुल और ईशान किशन। इसके बाद ऑलराउंडर्स की अगर बात करें तो यहां पर Hardik Pandya है, इनके अलावा अक्षर पटेल हैं और है दोस्तों वॉशिंगटन सुंदर। तीन ऑलराउंडर है स्क्वाड में। युजवेंद्र चहल और कुलदीप यादव दो रिस्ट स्पिनर हैं। और फास्ट बॉलर की बात करें तो जसप्रीत बुमराह को शामिल किया गया था, वो अभी बाहर हैं, इंजरी की वजह से बाहर हो चुके हैं। इनके अलावा मोहम्मद शमी, मोहम्मद सिराज, उमरान मलिक और अर्शदीप सिंह, ये फास्ट बॉलर स्क्वाड में शामिल किए गए हैं। तो टोटल यहां पर सत्रह प्लेयर हमें नजर आ रहे हैं जो कि इस स्क्वाड में नजर आ रहे हैं और ये हमें बीस प्लेयर में तो जरूर नजर आएंगे। अब बचता है दोस्तों तीन प्लेयर का स्लॉट, जहां पर हमें रविंद्र जडेजा तो कंफर्म नजर आएंगे जो कि अभी इंजर्ड है, लेकिन जब वापसी करेंगे तो वो तो जरूर होंगे शॉर्ट लिस्ट प्लेयर में। इसके अलावा एक और नाम है ऋषभ पंत का, वो भी दोस्तों वर्ल्ड कप तक तो फिट हो जाएंगे और वो भी बीस प्लेयर में शॉर्ट लिस्टेड में हमें जरूर नजर आने वाले हैं। तो उन्नीस प्लेयर हमारे पास हो चुके हैं, सिर्फ एक यहां पर स्लॉट बचता है और इस एक स्लॉट के लिए प्लेयर्स काफी सारे हैं। Shikhar Dhawan recently team India के कैप्टन थे, तो क्या ये शॉर्ट लिस्टेड प्लेयर में है? इसके अलावा एक और बड़ा नाम जो है वो है दीपक चहर का, इंजर्ड है, जब इंजर्ड नहीं रहते तो वो भी दोस्तों हमें स्क्वाड में नजर आते हैं, टी ट्वेंटी के भी ओडीआई के भी। तो क्या दीपक चहर बाहर हुए हैं? Sanju Samson, Sanju Samson को क्या यहां पर भी इस प्लेयर में रखा गया है या फिर इन्हें भी बाहर कर दिया गया है, बड़ा सवाल है। इसके अलावा कुछ और बड़े खिलाड़ियों की बात करें तो शार्दुल ठाकुर, जी हां दोस्तों शार्दुल ठाकुर भी यहां पर हमें रिसेंटली ओडीआई स्क्वाड में नजर आए हैं बांग्लादेश के खिलाफ। तो चार पांच बड़े नाम हैं, इनमें से कोई एक है बीस प्लेयर की लिस्ट में या फिर बीसीसीआई ये लिस्ट चेंज भी कर सकती है। जी हां, अगर यहां पर जरूरत पड़ती है तो बीसीसीआई ने क्या जरूर दिया है कि बीस प्लेयर शॉर्टलिस्टेड है, लेकिन यहाँ पर चेंजेस हो सकते हैं। आपको क्या लग रहा है बीसवां प्लेयर कौन सा होगा जो कि शॉर्टलिस्ट किया होगा बीसीसीआई ने? कमेंट कर कर हमें जरूर बताएं, या फिर बीसीसीआई कुछ गड़बड़ कर रही है, कोई ज्यादा प्लेयर इन्होंने शॉर्टलिस्ट किया, आपको क्या लग रहा है? कमेंट कर कर जरूर बताएं और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें।